हेलो फ्रेंड्स, मैं जानकी निषाद एडवोकेट एक बार फिर से आप सभी के अपने पसंदीदा YouTube channel law education GK में स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं IPC का सेक्शन 202 के बारे में। 202 क्या कहता है? शासन को सूचना दिए बगैर अगर आप किसी व्यक्ति का अंतिम संस्कार कर देते हैं, दाह संस्कार कर देते हैं, तो कितने वर्ष की कारावास हो सकती है, सजा हो सकती है। और मैं इसे बताऊंगा IPC 202 की परिभाषा भी, यानी स्पष्ट तौर को से आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि IPC 202 सेक्शन क्या कहता है। तो चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, भारत में किसी भी प्रकार की असामान्य मृत्यु की स्थिति में, असामान्य मतलब ऐसी कोई घटना जिससे घटित होना संभव ना हुआ हो, ऐसी स्थिति में अगर आप अंतिम संस्कार कर, करते हैं लेकिन शासन को सूचना नहीं देते हैं तो यह आपके लिए खतरा हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप नज़दीक के पुलिस स्टेशन में अथवा नज़दीक के मजिस्ट्रेट ऑफिस में जाकर वहाँ पर आप सूचना दे सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति अथवा व्यक्तियों का समूह इस प्रकार की सूचना दिए बगैर अंतिम संस्कार करता है तो वह अपराधी घोषित होगा और उसे न्यायालय द्वारा दंडित किया जाएगा। तो चलिए इसके हम परिभाषा को देखेंगे। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 202 की परिभाषा क्या कहती है? जो कोई व्यक्ति जानते हुए कि कोई अपराध हुआ है, इसकी सूचना किसी मजिस्ट्रेट या नज़दीक थाने में नहीं देगा, जिसकी सूचना देना उसका वैध कर्तव्य था, वह व्यक्ति भारतीय दंड संहिता की धारा 202 के तहत दोषी होगा। यानी ऐसा कोई कृत्य हुआ हो, ऐसा कोई व्यक्ति असामान्य मृत्यु से मर गया हो जिसकी सूचना दिए बगैर आपने किसी व्यक्ति का दाह संस्कार कर दिया है, तो वह IPC के सेक्शन 202 के तहत दंडनीय अपराध होगा। अब हम बात करेंगे IPC इंडियन पेनल कोड का सेक्शन 202 के पनिशमेंट क्या कहता है। इस धारा के अपराध असंज्ञेय एवं जमानती प्रकृति के होते हैं। इनकी सुनवाई किसी भी न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा की जा सकती है। इस धारा के अपराध अधिकतम छः माह का कारावास, जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है। यानी यह सामान्य प्रकृति का अपराध होता है, लेकिन है तो अपराध ही। इसलिए कभी भी कोई भी दाह संस्कार करने से पहले ऐसा दाह संस्कार जिसमें लगता हो कि इसमें पुलिस में इन्वॉल्व हो सकती है, जानकारी देना जरूरी होता है। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलेगा किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद।